जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम सुनेंगे जीवित्पुत्रिका की व्रत कथा। ये व्रत महाभारत काल से जुड़ा है। महाभारत युद्ध के बाद अश्वत्थामा अपने पिता के मरने पर शोकाकुल था। उसने इसका बदला लेने की ठान ली और पांडवों के शिविर में पहुंचकर उसने वहां सो रहे पांच लोगों की हत्या कर दी। उसने सोचा कि पांचों पांडवों की उसने हत्या कर दी है, लेकिन तभी उसके सामने पांचों पांडव आकर खड़े हो गए। दरअसल जिन पांच लोगों की उसने हत्या की थी वे द्रौपदी के पुत्र थे। अर्जुन ने अश्वत्थामा को बंदी बना लिया और उसकी दिव्य मणि उससे छीन ली। अश्वत्थामा के बदले की आग और बढ़ गई और उसने उत्तरा के गर्भ में पल रही संतान को मारने के लिए ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया। ब्रह्मास्त्र के मार को निष्फल करना नामुमकिन था, इसीलिए भगवान कृष्ण ने उत्तरा की अजन्मी संतान को अपना सारा पुण्य दे दिया और गर्भ में ही दोबारा उत्तरा की संतान को जीवित कर दिया। गर्भ में मरकर जीवित होने के कारण उसका नाम जीवित्पुत्रिका पड़ गया और आगे जाकर यही राजा परीक्षित बना। तब से ही इस व्रत को किया जाने लगा। महाभारत में जीवित्पुत्रिका के मरकर फिर से जीवित होने की इस कथा के चलते ही आज भी माताएं जितिया व्रत रखती हैं, इस मान्यता के साथ कि उनके बच्चे को दीर्घायु और सुख शांति प्राप्त होगी। तो बोलो जीवित्पुत्रिका की जय। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।